प्लपल दिल्ली से विशेश रिपोग्ट कोविड नाइटीन के दोरान लगे लॉकटाउन में और दिल्ली सहित कई जगों पर सराव की दुकाने खोलने का फैसला सिर्दध बरता चा रहा है। शराव की शोकीन लोगों ने लॉकटाउन और सोसल डिश्टेसिंग जैसी सारी लक्षवन रेखाओं को तोड डाला। और नतीदर यह रहा कि शराव के ठेकों के आगे पांसो पांसो लोगों की लंबी लभी कतारे नजराईं। दिल्ली के नरेला, करोलबाग, चंदरनगर, कृष्णानगर, करेला, नरेला, गीता कलोनी जैसे कई इलाके तथा पूर्वी दिल्ली में शराव की दुकाने बंद कर दी गई। हाला कि ये दुकाने पहले से खुली थी, लोगों में भारी शंख्या में यहाँ पर हर जगे कतारे बनाई और बड़ी बड़ी लाइनों में शराव लेने लगे। कुछ लोगों ने तो वहीं शराव पिनी शुरू कर दी और लड़ाई जगडा भी करने लगे और इसी वज़े से कई जगे पर पुलिस को लाठी शार्ज भी करना पड़ा। वहीं दिल्ली की दरिया गंज में एक शराव की दुकान पर करीबन 500 लोगों की लाइन लगी हुई थी और इसी तरह कॉलकता में भी ये सब नजारा देखने को मिला। वहाँ पर भी भीड को नियंतरित करने के लिए पुलिस को लाठी जार्ज करना पड़ा। इसके अलावा दिल्ली की चंद नगर और कस्मीरी गेट इलाके में शराव के ठेके के बाहर भील्ड को काबू करने के लिए पुलिस को लाठी चलानी पड़ी। करीबन डेड महिने के लोगडाउन के बाद सरकार ने गरीन जोन में शराव के ठेके खोलने के इजाजती है और बेंगलोरु का एक वीडियो ऐसा वाइरल हो रहा है जिसमें बता जा रहा है कि शराव का ठेका खुला तो एक सक्स ने दुकान के बाहर आरती की और नारियल भ बूटी से कम नहीं दिल्ली करोना का होट स्पोट बाना जा रहा है आए दिन लगातार वहां पर नए मामले सामने आ रहे हैं ऐसे में जब सोसल डिस्टेंसिंग की धजियां उड़ाई जाती हैं तो पूरे देश के लिए ये चिंता का विशह है क्योंकि दिल्ली पूरे दे लेके पर बड़ी लाईने एक बड़ी लापरवाही की तरफ हिसारा करते हैं लेकिन ऐसे में पूलिस भी यहां पर बेवस नजार रहा रही है आप देख रहे हैं परपल की विश्चेश रिपोर्ट प्रीव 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 तोर नोर गो प्रीट